हालो फ्रेंट्स वेल्क टो माई चैनल इन कोकिंग विद्रेका पहाडिया आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने जा रही हूं आलू मिति की सूखी सब्जी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा अगर चैनल पर फस्स टाइम आए है तो प्ली काट सकते हैं अब मिने या पर एक मोटे तले की कड़ाई गर्म होने के लिए रग दी है अब इसके अंदर हम सबसे पहले डालेंगे और हमें यहां पर बहुत ज्यादा भी नहीं डालना है देखिए हमारे वाल की क्वांटिटी यह लगबग एक बड़ा चमच के करीब और ह अब हमोईल को अच्छे से गर्म होने देंगे उसके बाद हम इसके अंदर एड़ करेंगे लसून और हरी मिर्च यह चोप की भी लसून और हरी मिर्च है यहां पर हमें लसून की क्वांटिटी बाकी सब्जियों की तुलना में लगबग डेड़ गुना लेना है और यहां मैंने 10-15 हरी मिर्च ली है आप चाहें तो हरी मिर्च की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं बाकी यह इनफ है अब जहां तक हो सके लसून और हरी मिर्च को चोप कर की डाले इसका पेस्ट बना के ना डाले अब हम इसे मीडियम फ्लेम पर दो से तीन मिर्च तक फ्राय होने दे करेंगे वन टेबल स्पून नमक अब इसे वी एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे कंटीनियू हमें चलाते रहना है वरना लसुन हमीच नीचे तले पर चिपकने लगेंगे अब इसके अंदर एड़ करेंगे यह दो मीडियम साइज के आलू मैंने आलू को अच्छे से चोटा चोटा काट लिया है उसके बाद इसे पानी में डाल रखा है ताकि यह काले ना पड़े अब हम इन आलू को लसुन और हर्मीच के अंदर डाल देंगे जो कि 50 परशन तक कुकुई है भी देखिए अब हम इन सब को भी अच्छे से मिक्स कर अब हम इन आलू को भी डखन लगा कर तीन से चार मिट तक पकाना है जब तक हमारे आलू जो है थोड़े से सौफटना हो जाए अब देखिए इस तरह से मालों को अच्छे से कवर कर देंगे हमारे आलू को पकते हुए तीन से चार्ल मिट हो चुके है इसमें टाइम थोड़ा उपन नीचे हो सकता है आप गेस का फ्लेम बिल्कुल मीडियम या फिर लो रखें क्योंकि यह बहुत जल्दी चिपकने लगते है नीचे यह देखिए हमारे आलू हाफ को खो चुके है अब इस टाइब हम इसमें एड़ कर देंगे यह एक तीहाई चमश हल्दी पाउडर इस सब्जी में हमें हल्दी पाउडर का यूज ज्यादा नहीं करना होता है कि देखिए मैं इन सब को भी अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसमें बहुत ज्यादा मसाले ज़र एड़ करने के जरद बिल्कुल भी नहीं होती है अब हम इसमें एड़ कर देंगे यह कटीवी मेथी अब ही हमें मेती बहुत सारी दिखाई दे रही है आप पांस मिल बात देखेंगे कि हमारी मेती जो है यह क्वांटिटी में बिल्कुल आधी हो जाएगी अब हम इन सबको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे आप स्टार्टिंग से ही कडाई पेन जो भी लेते हैं वो बढ़ा लें क्योंकि जब हम इसके अंदर मेती या पालक डालते हैं उस टाइम हमें बड़े बरतन की नीड होती है कि यह देखिए कुछ ही मिन्टों में आप देखेंगे के हमारी मेती इतनी काम हो गई है कौटिटी में की हमारी मेती को पकते वे हैं 4-5 मिन्ट हो चुके हैं लेकिन अभी भी अच्छे तरह से पकिन हैं हमारी सब्जी आजार पानी हे ँरり हैं इस सब्जी के लिए मैं आपको एक खास टीप देना चाहूंगी मेथी डालने के बाद आपको इस सब्जी को कवर बिल्कुल भी नहीं करना है वरना हमारी सब्जी जो है कड़वापन ले लेगी मेथी डालने के बाद आपको इससे मीडियम फ्लेम पर खुला ही पकाना है अब बिल्कुल रेड़ी है अब हम अब भी इसे कवर नहीं करना है पांच मिट तक हमारी अलुमेति की सुखी सब्जी को सर्फ करेंगे प्लीज आप इस रेसिपी को ज़रूर जरूर स्ट्राइ किजिए गाँ अगर आपको मेरे रेसिपी पसंदा थो प्लीज मेरे वीडियो क को जादा स्यादा लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और कमेंट सेक्षिन में मुझे कमेंट करके जरूर बताइगा आप इस अलुमेति की सुखी सब्जी को गर्मा गरम पराठे और मूली के सलात के साथ साथ सर्फ कर सकते हैं यह बहुत अच्छा कॉमिनेशन देते हैं आ किया हमारी अलुमेति की सुखी सब्जी आप इसका टेक्चर देख सकते हैं यह दिखने में और खाने में दोनों में बहुत ज्यादा टेस्टी प्लस हल्दी होती है बहुत जल्द मिलूंगे आप से अगली रेसिपी के साथ तब तक के लिए वाई थैंक्यू